हेलो फ्रेंट्स महीं अनबुर्णा और आपका सौगत है मेरे किछन में आज में बनाने वाली हो ट्रेडिशनल सांबर मसाला वो भी घर पे वैसे तो मार्केट में भी इजीली अवेलेबल होता है बट घर पे हम लोग इसे कम खर्ष में और एकदम शुद्ध सांबर मसाला बन करिया पत्ती है मेती है जीरा एकस्पुन है सुखी लाल मिर्च है हींग है कुछ काली मिर्च है और सुखा नारियल है इन सबको पहले मैं भून की फिर इसका पॉड़र बनाऊंगी उसके लिए सबसे पहले मैंने कड़ाई रखके उसमें डाला है खड़ा धनिया ये वन अब ये भून गया है मैंने इसको निकाल के डाला मिक्सी के जार में अब मैं भून रही हूं डाले सबसे पहले मैंने डाला है चना दाल 2 स्पुन है उड़त दाल 2 स्पुन रहर दाल 2 स्पुन इनको भी मैं हलका सुनेरा होते तक भूनूंगी ताकि इसमें जो भी नमी है व सुखा नारीयल, सुखा नारीयल डालके हमें जयादा नहीं बोन आपक हालका ही रोस्ट करना सुखा नारीयल को मै बोन रही हूँ एक मिनट में बोन जाएगा यह वी अल्मस्त बन गया है अब मैं इसको भी निकाल के डालोगे मिक्सके काली मिर्च के बाद डाला है मेथी दाना जादा दे डाला है मैंने हाफ स्पोन डाला है काली मिर्च भी एक स्पोन जीरा अब इनको भुन रही हूँ इनको भुन के अब में डाली है 1 spoon सरसो, सस्सो डालके मैं इसको भी अछे से भून रही हूँ, अब मैं डालूंगी हीग, हीग है half spoon, हीग से ही अच्छा फुलेवर आता है, हीग नहीं डालेंगी तो सांबर में फ्लेवर नहीं आएगा, उसके बाद मैंने करिया पत्ती का एक स्रिप डाला है, हल्दी डाला है अच्छे से भुन रही हूँ, हल्दी डालने के बाद हमें ज़्यादा नहीं भुनना है, अदर्वाइस हल्दी जल जाएगा और सांबर का कलर अच्छा नहीं आएगा अब मैं इसको भुन ली हूँ, अब ठंडा करके मैं इसका पॉडर बनाऊंगे हो गया है और मैंने इसका एकदम फाइन पॉडर बना लिया है, आप भी इसे बनाइए और इसको ड्राइ पोटल में स्टोर करके रखना ये दो मेने तक चलेगा इसको डालते साथ सांबर का टेस्ट भी बहुत अच्छा हैगा, तो आप भी इस सांबर मसाला बनाइए और बताइए, अगर आपको मेरी ये सांबर मसाला की रेसिपी अच्छी लगी हो, तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइ अपको मिल सके, थैंक यू